So hey friend this is Shubham Kumar और आज हम बात करेंगे how we can increase our productivity ठीक है? तो चलो डिस्कस करते हैं। देखिए, चाहे आप जेई के एस्पिरेंट हो, ठीक है, या आप एनडीए के हो, या इवन आप नीट के हो, या किसी भी फील्ड से आप रिलेट करते हो, तो एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है जो कि होती है Productivity, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Productivity आती कैसे है। देखिए, सबसे पहले जो हैबिट होती है वो सिटिंग की बननी चाहिए। सिटिंग का मतलब कि उस काम के लिए एटलीस्ट आप बैठ सकें, ठीक है। सिटिंग अगर जो आपकी अच्छी होती है, फिर आता है हमारे पास Consistency, और Consistency जब आपके पास आ जाती है देन उसके बाद आती है Productivity, ठीक है। तो ये बेसिकली एक चेन इस तरीके से चलती है, ठीक है, जैसे फूड चेन होती है ना, उसी तरीके से ये एक चेन होती है। तो सबसे पहले आपको अपनी सिटिंग पे फोकस करना होगा, देन उसके बाद आएगी Consistency. जैसे ही आपकी Consistency मेंटेन रहती है उसके बाद फिर इंक्रीज हो जाती है Productivity. सपोज आप जेईई के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है, एग्जांपल ले लेते हैं, किसी भी चीज़ में आप होते हो तो उसके लिए तो Productivity चाहिए होती है। तो जेईई के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो सबसे पहले आपको सिटिंग की हैबिट डालनी होगी। हमें पता है कि जेईई के लिए अगर जो आप अलग हटा दिया जाए स्कूल या कोचिंग का टाइमिंग्स, उसके अलावा भी एटलीस्ट फोर आवर्स की आपको सेल्फ स्टडी की ज़रूरत होती है। तो आपकी पहले फोर आवर्स की सिटिंग होनी चाहिए, ठीक है। जब फोर आवर्स की सिटिंग होगी तो उसके साथ वो Consistency आएगी कि आप डेली फोर आवर्स बैठ रहे हो, ठीक है। अब फिर उसके बाद क्या होगा कि आप जब फोर आवर्स की आपकी Consistency हो जाएगी तो जो आप फोर आवर्स में काम करोगे, ठीक है, या सपोज जो पहले आपको किसी काम को करने में सिक्स आवर्स लग रहे थे, वो सेम वर्क आप फोर आवर्स में कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आपको बेसिकली Consistency की आदत हो चुकी है, ठीक है। अपने माइंड को बेसिकली आदत हो चुकी है कि हाँ उसको इतना टाइम तो बैठना ही है, और उसमें वो ज़्यादा आउटपुट निकाल सकता है उसी सेम टाइम में, ठीक है। उसी को कहते हैं हम Productivity, कि कम टाइम में ज़्यादा अगर जो हम काम कर पाते हैं उसको हम Productivity कहते हैं। दूसरा रीज़न ये भी होता है कि अगर जो वो हमारे काम इंटरेस्ट का है या नहीं है। इंटरेस्ट का मतलब कि उसमें उस काम को करने में हमारा मन लगता है या नहीं लगता है, ठीक है। अगर जो हम Productivity की बात करते हैं तो हम ज़्यादातर उन्हीं काम की बात करते हैं जो ज़्यादा मुश्किल होते हैं। मुश्किल काम कौन से होते हैं? जिनमें काम करने का हमारा मन नहीं होता। सपोज़ एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं कि सपोज़ आप फुटबॉल खेलते होते हो, तो फुटबॉल में आपको कभी प्रोडक्टिव होने की ज़रूरत नहीं होती। रीज़न क्या होता है? क्योंकि आपका दिमाग, ठीक है, और फोकस दोनों एक साथ होते हैं, कि ये नहीं होता बॉडी कहीं अलग जा रही है और जो आपकी थॉट है वो कहीं अलग जा रही है, दोनों एक साथ ही जुड़े होते हैं और एक टाइम पे ही वर्क कर रहे होते हैं साथ।
ठीक है? कभी भी अगर जो सोचना चाहिए इस बारे में, जब भी आप खेल रहे होते कभी ये नहीं सोचते कि यार मेरे दिमाग में तो कुछ और चल रहा है, मार्केट से कुछ सामान लेके आना था और आप बॉल लेके जा रहे हो, ठीक है? तो ये कभी नहीं होगा क्योंकि वहाँ पर उस वक्त हम बेसिकली इंटरेस्ट के साथ खेल रहे होते हैं, इस वजह से होता है। सेम चीज़ पढ़ने में नहीं होती। पढ़ने में अगर जो आप पढ़ाई के लिए बैठते हो तो दस चीज़ें दिमाग में आती है सबसे पहले कि नहीं यार ये शायद नहीं, अरे उसने ये बोल दिया, अरे उसने ये काम बोला था, ये काम करना ज़रूरी है। वो सारी चीज़ें तब ज़्यादा आती हैं क्योंकि फोकस नहीं होता ना। और फोकस बनाने का सेम चीज़ है, पहले आपको बैठना है, सिटिंग की आदत डालो। अगर जो नहीं है ना, सपोज फोकस नहीं लग पाता तो सबसे पहले है सिटिंग की आदत डालो। सिटिंग की आदत डालोगे तब आपके पास Consistency आएगी कि हाँ अब तो मैं चार घंटे बैठ सकता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि स्टार्टिंग में तो बैठने में दिक्कत होगी, शांति से बैठ ही नहीं पाओगे। वो बैठने का मतलब ये नहीं सिर्फ बैठना ही है, पढ़ने के लिए बैठना है, ठीक है। अगर जो सपोज़ नहीं बैठ पाए चार घंटे, अच्छा एक साथ चार घंटे नहीं बैठना है, ध्यान रखना, ठीक है। ब्रेक कर सकते हो। सपोज़ स्टार्टिंग में सपोज़ एक घंटे से शुरुआत करो, एक घंटे से नहीं होता तो एटलीस्ट आधे घंटे से करो कि आधे घंटे तक हम मुझे पढ़ना है, ठीक है। मोबाइल को दूर रख देना है, मुझे सिर्फ पढ़ना है आधे घंटे तक। फिर आधे आधे घंटे से वो फिर फोर्टी फाइव मिनट्स होगा, फोर्टी फाइव मिनट्स से फिर वन आवर होएगा, वो वन आवर से फिर वन पॉइंट फाइव आवर, इस तरीके से टू आवर्स तक वो पहुँचेगा, ठीक है। तो दो आवर्स के अगर जो आप दो स्पेल निकालोगे तब आपकी ये सिटिंग पावर बन जाएगी। उसके बाद फिर Consistency आती है, तब आपको Consistency की आदत डालनी कि हाँ ये डेली रेगुलर बेसिस पे फॉलो हो। और जब डेली बेसिस पे रेगुलर फॉलो होने लग जाएगा तब आएगा मज़ा, तब आएगी Productivity, तब आपका मन भी लगेगा उस चीज़ को करने में, ठीक है। एक और एग्जांपल सपोज दे देते हैं। देखिए ये सारी जो चीज़ें होती है ना कंसिस्टेंट Consistency की, ये हमारी हैबिट्स के साथ जुड़ी होती है। अब हैबिट्स कैसे, क्योंकि Consistency भी बेसिकली एक हैबिट ही है कि रेगुलर बैठना है आपको, उसी से Productivity आती है। तो हैबिट कैसे बनती है, देखो किसी भी अगर जो हैबिट को बनाना होता है तो आसान होता है, लेकिन अगर जो उसको काफ़ी लंबे टाइम तक आप एक हैबिट को लेके चलते आ रहे होते हो तो उसको उसको हटाना भी उतना ही ज़्यादा मुश्किल होता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। सपोज़ एक सीड है, ठीक है, एक स्टोरी बता देता हूँ मैं। तो एक बार क्या होता है, एक टीचर और एक स्टूडेंट होते हैं, वो क्या जाते हैं, उसकी टीचर उसको उनको लेके गार्डन में जाती है। तो ठीक है, गार्डन में लेके जाती है तो वहाँ पर बेसिकली एक सीड से जो पौधा होता है वो निकल ही रहा होता है, ठीक है। तो उसकी टीचर कहती है कि आपको इसको ज़मीन में से निकालना है। तो स्टूडेंट ठीक है वैसे ही करता है, ठीक है, फॉलो करता है कि टीचर की बात माननी है, तो उसको क्या करता है, ज़मीन में से उस पौधे को निकाल देता है, काफ़ी आसानी से निकाल देता है। ओके, फिर क्या होता है कि फिर उसके बाद दूसरा पौधा आता है। दूसरा पौधा क्या होता है, वो काफ़ी हद तक बड़ा हो चुका होता है, ठीक है, सीड से अलग हो चुका होता है, वो उसकी जड़ें भी ठीक होती हैं, ठीक है। तो जब वो उसको निकालने की कोशिश करता है तो उसको निकालने के लिए उसको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी होती है, ठीक है, आसानी से नहीं निकल पाता, ठीक है। तो उसको निकालने के लिए उसको थोड़ा साइड से खोदना भी होता है, तब जाके वो निकाल पाता है, ठीक है। निकाल पाने के बाद फिर उस टीचर उसको नया टास्क देती है, ठीक है। वो कहती है कि अब देखो ये जो नेक्स्ट पेड़ है ना, जो ओक का पेड़ होता है, उसकी ऊंचाई इतनी होती है कि वो ठीक से देख भी नहीं पा रहा होता कि उसकी हाइट मतलब जो पीक है वो कहाँ पर है। फिर टीचर कहती है कि अब इसको निकालो।
ठीक है, और स्टूडेंट टीचर को जवाब देता है कि ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उस जब दूसरा पेड़ निकाल रहा था, पौधा निकाल रहा था, वो कंप्लीट अभी पेड़ भी नहीं हुआ था, उसके लिए उसको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी होगी। तो वो कह देता है कि टीचर सॉरी, ये मेरे बस की नहीं है, मैं नहीं निकाल सकता इसको। तो इससे क्या समझते हो? जो लर्निंग वाली चीज़ है वो ये है कि हैबिट्स भी हमारी इसी तरह से होती है। जब इनिशियल स्टेज में होती है तो उनको निकाल पाना या अपने से अलग कर पाना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, लेकिन जैसे ही आप टाइम के साथ उन हैबिट्स को ग्रो करते रहते हो, चाहे वो अच्छी हैबिट्स हो चाहे बुरी आदतें हों, ठीक है, निकाल पाना उतना ही ज़्यादा मुश्किल होता है। ठीक है, तो सेम चीज़ होती है कि Consistency भी एक हैबिट होती है, अगर जो डाल पाते हो तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, और जितने ज़्यादा लंबे टाइम तक डाल पाओगे उतनी ज़्यादा आपकी Productivity इंक्रीज़ होती रहेगी। ठीक है, कंपाउंडिंग इफेक्ट होता है, कंपाउंडिंग तो पढ़ा होगा, eighth wonder of the world. ठीक है, तो सेम कंपाउंडिंग यहाँ भी अप्लाई होता है। ओके, तो आई होप ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी।
तो इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करते हैं। जय हिंद।